Hello friends, GSM helpful channel में आपका स्वागत हैं मेरी पास है Moto G5 S Plus उसमें factory mode आजाता है जब भी phone चालू करते है तो phone automatically factory mode में चला जाता है तो उसका solution में आपको बताने वाला हूँ यह method मेरी साब से सब Moto phone में काम करेगा आपको एक tools डाउनलोड करना है tools का नाम है rescue smart assistant तोल्स की लिंक आपको वीडियो डिस्क्रिप्सिन के निचे से मिल जाएगी तो पहले आईडी पास्वर्ड यहाँ पे एड कर लेना है अगर आपके पास आईडी पास्वर्ड नहीं है तो निचे फेस्बूक, गूगल और माइक्रसॉप्ट जो तीन सिंबॉल बता रहा है वहाँ से आप डाइडिक्ट लोगिन कर सकते है तो फॉन अल्लडी मैंने कनेट कर दिया है तो यहाँ पे फॉन डिटेक हो रहा है उसके बाद आपको फाइल डाउनलोड करने पड़ेगे वेट करें जब तक फाइल डाउनलोड नहीं हो जाती बड़ेगे प्लाउनलोड नहीं हो जो जाती है झाल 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 उसके बाद आपको स्टार्ट रिस्क्यू पे क्लिक करना है और वेट करना है जब तक प्रोसेस फूरा नहीं हो जाता झाल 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 लज唱 यह यह तो ऐसे ही वीडियो के बारे में इंफ्र्मिशन चाहिए तो हमारी चैनल GSM हैफो को जरू सब्सक्राइब करें वीडियो पसंद आए है तो लाइक करें शेर करें अपने दूस्तों के साथ और वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया झालना के संद करें झाल झाल